है लो एबरीवन आपका हमारे चैनल में स्वागत है दोस्तों कभी कभी क्या होता है पास्ता और मायकरोनी थोड़ी थोड़ी बच जाती है वहीं बनाने जा रहे हैं तो यह पास्ता मायकरोनी मैंने ले ली है यह फ़गोनी में पानी चठा दिया है इसमें डाल देंगे नमक और यह दोनों चीजे हम इसमें डाल देंगे थोड़ी थोड़ी बच गई थी वहीं मैं बना रही हूं तो थोड़ा सा हम तेल भी डाल देंगे नमक और पानी में डालेंगे और जब गरम हो जाएगा पानी तब ही हम इसमें डालेंगे मायकरोनी और जब तक पानी गरम हो र यूं दोनों चीजों को मिक्स्ट करके तो इनको अच्छे से चला देंगे और चलाने के बाट धक देंगे इसको भीमी आज कर देंगे जिससे की बॉयल हो जाए अच्छे से और इधर भगाउने डोंगे का भी पानी थोड़ा गुंगुना हो गया है अब इसमें थोड़े से देंगे जिसको सोया बड़ी भी बोलते हैं तो वही मैंने डाल दिये हैं थोड़े से एक देड़ मुठी भरके तो इसको हम चला देंगे थोड़ा ठके रख देंगे गुन-गुना पानी करेंगे खौलाएंगे नहीं अब हमने ले लिया है टमाटर और प्याज इसको मिक्स साब डाल देंगे और इसको कई पानी में धुलने के बाद में हाथों से निचोड लेंगे इसका पानी जो अंदर बच जाता है उसको उनको हटाना है तो इस पानी निचोड के अलग कर लेंगे नियूट्रिला को अब देखिए इधर हमारी मायक्रोनियो पास्ता भी बोयल तो रहा है इसको चम्त से हम चला के देख लेंगे तोड़ा निकाल के ट्न पक गया हैं कि नहीं तो इसको अब हम अलग कर लेंगे फ्लेयम को आफ कर लेंगे तो यह जाली धार परतन में इस इडलिया गरहमें पौर चाल लेंगे और फिर कढ़ाई में ने तेल चढ़ा दिया है और तेल जब गरम हो जाएगा तब हम इसमें न्यूट्रिला सबसे पहले डालेंगे न्यूट्रिला को हल्का फ्राई कर लेंगे इसे टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आएगा तो हम बहुत ही कम चीजों से बनार हैं हैं मायकोनी और पास्ता मिक्स कोई ज़रूरी नहीं कि सारी चीजें हो तब ही आप बनाएं कम से कम चीजों में भी अच्छे सची चीज बनाई जा सकती है तो फिर इसी कड़ाई में हमने डाल दिया है थोड़ा सा जीरा तेल में जीरा डालने के बाद यह जो मैंने पेश्ट बनाया था टमाटर और प्यास्ट इसको डाल देंगे तो इसको डालने के बाद अवर हम इसको चलाएंगे अच्छे से पकाना है तो यह देख सकते हैं अप लोग आब हमें इसमें डालनेंगे धनिया पाॉडर और इसके बार नमक स्वादा नुसार आप डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर क्योंकि हमने हरी मिर्च यूज नहीं करी है इसलिए हम लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं दोस्तों तो अब हम इसको अच्छे से चला दिये हैं को हम हम इसमें ढाल देंगे यह बॉैल किये हुए माइक्रोणी और पास्ता दोंगों चीजें अब अच्छे से मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद और अब हम इसी में यह डाल देंगे जो मैंने फ्राई करके रखते थे तो इनको भी मैंने डाल दिया है अब फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे, मिक्स करने का बहुत जीमी आज कर देंगे, फिर इसको ढख के पकाएंगे, फिर चलाएंगे, फिर ढख के पकाएंगे, ऐसे दो-तीन बार हम प्रोसस करेंगे, यह जो वसाले हैं, जो पेशिस्ट बनाया था, तो यह अच्छे से इसमे सब्सक्राइब करने धन्यान के इसे तॉद्धे वापी जए है भथ है करणा के फिर दो दो सब्ढ़ करता दोखुए ल हिर्वानी नुसरें दोसे इसके में खेपर आखे में देंगे दो 508 आफ हम दोन जाए경े धन्याने in ज़निया डालने के बाद फिर से हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से अब हमने फ्लेम को कर दिया है और अच्छे से हमारा पास्ता जो है मिक्स हो चुका है तब देशके हैं बहुत ही टेस्टी लगेगा आप लोग ऐसे ट्राइब करिएगा जरूर अगर कोई चीज नहीं है जिसे सब्सक्राइब करें लिए तो नहीं हमद्क यहां आप लोग पहुत ही तैस्टी बना सकते हैं तो आप हम सर्व कर रहे हैं इसको चाय के साथ हम लोग उज़ाय कर रहे हैं अब हम डाल देंगे शोस तो या तो आप टेमेटर केचप डाल सकते हैं जो भी साउस आपको पसंद डाल सकते हैं तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करेगा थैंक यू